नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत। स्वागत है आप सभी का Jagu Bhaiji defence academy के यूट्यूब चैनल पर। Army ki tyari करने वाले मेरे सभी युवा भाइयों को जय हिंद जय भारत। चलिए दोस्तों, आज का सेशन शुरू करते हैं। आज हम डिस्कशन करने वाले हैं Indian Army का ओरिजिनल पेपर सेट। जी हां दोस्तों, 1 नवंबर 2020 को Indian Army का पेपर हुआ था। आज हम जो पेपर डिस्कशन करने वाले हैं ये रोहतक हरियाणा में पेपर हुआ था। सोल्जर टीडीएन ट्रेडमैन का पेपर है 10th पास वालों के लिए। तो डिस्कशन करेंगे आज पूरा पेपर सेट। हम जीके और साइंस के जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे वो सभी हम डिस्कशन करने वाले हैं। आप भी अगर Indian Army के किसी भी trade, GD, tradesman, technical, nursing assistant या क्लर्क की तैयारी कर रहे हैं तो ये सेशन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए इस सेशन को मिस ना करें, अंत तक जरूर देखें। आपको ये देखना है कि ओरिजिनल पेपर में से आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए आज का ये सेशन शुरुआत करते हैं। सेशन हमेशा की तरह बहुत ही शानदार होने वाला है, इसलिए क्लास को अगर लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1 आपसे पूछा गया था कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे। क्वेश्चन नंबर 1, Who was the first president of India? Bharat के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? जल्दी से कमेंट कर दें, प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट करना है। जब तक आप क्वेश्चन का आंसर कमेंट नहीं करोगे तब तक आपको अपना लेवल पता नहीं चलेगा कि आपकी तैयारी किस लेवल पर चल रही है। तो question number 1, who was the first president of India? Bharat के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option C, doctor Rajendra Prasad. Next question, question number 2, which country is the most populate country in the world? विश्व में सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? Option A America, option B Bharat, option C चीन, ऑप्शन डी रूस। तो क्वेश्चन नंबर 2 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी चीन। विश्व में सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? चीन। Next question, question number 3, Vijay Ghat is located in which state? Vijay Ghat किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से कमेंट कर दें। Option A Uttar Pradesh, option B Punjab, option C Delhi, option D Uttarakhand. तो क्वेश्चन नंबर 3 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। जितने भाई ऑप्शन सी कर रहे हैं उन सभी का सही है दिल्ली। विजय घाट कहां पर स्थित है? दिल्ली में। Next question, question number 4, Viswanathan Anand is associated with. Viswanathan Anand किस खेल से संबंधित हैं? ऑप्शन ए शतरंज, option B hockey, option C table tennis, option D कुश्ती। तो क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए चेस, शतरंज। विश्वनाथन आनंद किस खेल से संबंधित हैं? चेस से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5 आपसे पूछा गया था कि what is the minimum age requirement to contest for Lok Sabha election. Lok Sabha चुनाव लड़ने की न्यूनतम आयु कितनी होनी आवश्यक है? Option A 25 year, option B 35 year, option C 28 year, option D 30 year. तो क्वेश्चन नंबर 5 का राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट करें। लोकसभा चुनाव लड़ने की न्यूनतम आयु कितनी होनी आवश्यक है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option A 25 year. Next question, question number 6, who has written India's national song Vande Mataram? Bharat का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के लेखक कौन हैं? Option A Bankim Chandra Chattopadhyay, option B Sarat Chandra, option C Prem Chandra, option D Rabindranath Tagore. तो क्वेश्चन नंबर 6 का राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट करें। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के लेखक कौन हैं? क्वेश्चन नंबर 6 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय वंदे मातरम के लेखक हैं। Next question, question number 7, is the capital of South Africa. दक्षिण अफ्रीका की राजधानी है। Option A London, option B New York, option C Cape Town, option D Moscow. तो क्वेश्चन नंबर 7 का राइट आंसर होगा option C, the capital of South Africa is Cape Town. Next question, question number 8, who is the first Indians in space? अंतरिक्ष में पहला भारतीय कौन था? Option A Nagapati Bhatt, option B Rakesh Sharma, option C Ravish Malhotra, option D Vikram Ambalal. तो क्वेश्चन नंबर 8 का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी आपका सही होगा राकेश शर्मा। अंतरिक्ष में पहला भारतीय कौन था? Rakesh Sharma. Next question, question number 9, the magnet the Melghat tiger reserve is in. Melghat बाघ संरक्षण में स्थित है। Option A Maharashtra, option B Assam, option C Odisha, option D Karnataka. तो क्वेश्चन नंबर 9 का राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट कर दें। मेलघाट बाघ संरक्षण किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चन नंबर 9 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए महाराष्ट्र। मेलघाट बाघ संरक्षण किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 आपसे पूछा गया था कि who was the first man to set foot on the moon, choose correct answer. चाँद पर पहली बार जाने वाले व्यक्ति कौन थे? सही विकल्प चुनिए। Option A Columbus, option B Michael Collins, option C Neil Armstrong, option D Edwin Aldrin. तो क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट करें। प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट किया करो जिससे आपको अपना लेवल पता चले कि आपकी तैयारी किस लेवल पर चल रही है। अगर आप आने वाले आगामी भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो ये सेशन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Army की तैयारी करने के लिए बिल्कुल आप सही जगह पहुंच चुके हैं, इसलिए चैनल सब्सक्राइब करें, हर क्लास को आप कंटिन्यू लेते रहें। तो क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी नील आर्मस्ट्रॉन्ग। चांद पर पहली बार कौन व्यक्ति गए थे? Neil Armstrong. Next question, question number eleven आपसे पूछा गया था कि 1971 war for liberation of Bangladesh was fought between which all countries. 1971 में बांग्लादेश की आजादी के लिए कौन से देशों के मध्य युद्ध हुआ? ऑप्शन ए भारत और बांग्लादेश, ऑप्शन बी चीन और पाकिस्तान, ऑप्शन सी भारत और पाकिस्तान, ऑप्शन डी भारत और चीन। क्वेश्चन नंबर 11 का राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट करें। मुझे हर भाई का कमेंट चाहिए। क्वेश्चन नंबर 11 का राइट आंसर क्या होगा? उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में बांग्लादेश की आजादी के लिए कौन से देशों के मध्य युद्ध हुआ? जल्दी से कमेंट कर दें। क्वेश्चन नंबर 11 का राइट आंसर क्या होगा? तो मोस्टली सभी कमेंट कर रहे हैं ऑप्शन सी भारत और पाकिस्तान। जी हां, बिल्कुल राइट है, ऑप्शन सी आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर 11 का right answer option C. Next question, question number 12, who was the inventor of electricity? बिजली का आविष्कार किसने किया? जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 12 का राइट आंसर ऑप्शन आपके सामने है, option A Leonardo da Vinci, option B Newton, option C Vikings, option D Benjamin Franklin. तो क्वेश्चन नंबर 12 का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी बेंजामिन फ्रैंकलिन। बिजली का आविष्कार किसने किया था? बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था। Next question, question number 13, the Rath Yatra at Puri is celebrated in honour of which Hindu deity? Puri में रथ यात्रा किस हिंदू देवता के सम्मान में निक-, निकाली जाती है? जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 13 का राइट आंसर क्या होगा? Option A Vishnu, option B Jagannath, option C Shiv, option D Ram. तो क्वेश्चन नंबर 13 का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी जगन्नाथ। जो पूरी उड़ीसा में रथ यात्रा निकाली जाती है वो किस हिंदू देवता के सम्मान में निकाली जाती है? जगन्नाथ के सम्मान में। Next question, question number 14, pacemaker is associated with. Pacemaker किससे संबंधित है? ऑप्शन ए मस्तिष्क, ऑप्शन बी किडनी गुर्दा, ऑप्शन सी कान, ऑप्शन डी हृदय। तो क्वेश्चन नंबर 14 का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी पेसमेकर किससे संबंधित है? हृदय से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 आपसे पूछा गया है the strength of Lok Sabha is. Lok Sabha में कुल सदस्यों की संख्या कितनी होती है? जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 15 का राइट आंसर क्या होगा? The strength of Lok Sabha is option A 540, option B 439, option C 545, option D 539।
तो क्वेश्चन नंबर 15 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी 545। लोकसभा में वर्तमान में कुल सदस्यों की संख्या कितनी है? 545 है। चलिए, ये थे जीके के क्वेश्चन। जीके के क्वेश्चन इस लेवल के पूछे जाते हैं। अब हम डिस्कशन करने वाले हैं जनरल साइंस के क्वेश्चन, किस लेवल के क्वेश्चन Army के पेपर में पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 21, अब सेक्शन सी आपका स्टार्ट हो गया। सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन हम डिस्कशन करेंगे। टोटल 15 क्वेश्चन पूछे जाते हैं ट्रेडमैन में। क्वेश्चन नंबर 21 आपसे पूछा गया है, what charge is present in proto protons. Proton में कौन सा आवेश होता है? ऑप्शन ए कोई आवेश नहीं, ऑप्शन बी धन आवेश और ऋण आवेश, ऑप्शन सी ऋण आवेश, ऑप्शन डी धन आवेश। तो क्वेश्चन नंबर 21 का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी पॉजिटिव, धन आवेश। What charge is present in protons, positive. Next question, question number 22 आपसे पूछा गया था, the causative organism of dengue fever is. Dengue बुखार का कारक जीव कौन सा है? जल्दी से कमेंट करें क्वेश्चन नंबर 22 का राइट आंसर क्या होगा। ऑप्शन आपके सामने, ऑप्शन ए कवक, option B bacteria, option C विषाणु, ऑप्शन डी प्रोटोजोआ। तो क्वेश्चन नंबर 22 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी वायरस, विषाणु। डेंगू बुखार किसके कारण होता है? वायरस के कारण होता है। Next question, question number 23, which was the first mammal to be cloned in the world and was named Dolly. निम्न में से कौन सा स्तनधारी है जिसका सर्वप्रथम क्लोन किया गया एवं नाम डोली था? ऑप्शन ए भेड़, ऑप्शन बी कुत्ता, ऑप्शन सी गाय, ऑप्शन डी सुअर। तो क्वेश्चन नंबर 23 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए भेड़, sheep. Next question, question number 24 आपसे पूछा गया था कि which type of mirror used in the headlamp of car. Car के हेडलैम्प में किस प्रकार का आईना प्रयोग होता है? ऑप्शन ए समतल आईना, ऑप्शन बी अवतल आईना, ऑप्शन सी उत्तल आईना, ऑप्शन डी दो तरफा आईना। तो क्वेश्चन नंबर 24 का राइट आंसर क्या होगा? कार के हेडलैम्प में किस प्रकार का आईना प्रयोग होता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अवतल आईना, concave mirror. Next question, question number 25 आपसे पूछा गया था ए मैग्नेट हैज पोल्स, एक चुंबक में कितने ध्रुव होते हैं? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी पांच, ऑप्शन सी दो, ऑप्शन डी तीन। तो क्वेश्चन नंबर 25 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी दो। एक चुंबक में कितने ध्रुव होते हैं? दो होते हैं। Next question, question number 26, a generator is a device which produce. Generator एक यंत्र है जो उत्पन्न करता है ऑप्शन ए ऊष्मा ऊर्जा, ऑप्शन बी यांत्रिक ऊर्जा, ऑप्शन सी विद्युत ऊर्जा, ऑप्शन डी प्रकाश ऊर्जा। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है question number 26, a generator is a device which produce. जल्दी से कमेंट करें क्वेश्चन नंबर 26 का राइट आंसर क्या होगा।
जनरेटर एक यंत्र है जो कौन सी ऊर्जा उत्पन्न करता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी विद्युत ऊर्जा। जनरेटर यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, मैकेनिकल एनर्जी को चेंज करता है किसमें? इलेक्ट्रिक एनर्जी के अंदर। Next question, question number 27, materials through which current can pass are called. वस्तुएं जिनसे विद्युत करंट प्रवाहित होता है, प्रवाहित होता है उसे क्या कहते हैं? Option A rubber, option B plastic, option C विद्युत रोधी, ऑप्शन डी संवाहक। तो क्वेश्चन नंबर 27 का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी कंडक्टर्स या संवाहक। Next question, question number 28, which among of the following is the formula of kinetic energy. निम्नलिखित में से गतिजन्य ऊर्जा का सूत्र कौन सा है? गतिज ऊर्जा का सूत्र कौन सा है? जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 28 का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन आपके सामने है, option A one by two M V square, option B one by two M V square plus M G H, option C M G H, option D one by two M G H. तो क्वेश्चन नंबर 28 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या है? One by two M V square. Next question, question number 29, आपसे पूछा गया था कि रेस्पिरेशन टेक्स प्लेस इन, श्वसन की क्रिया किसमें होती है? Option A ribosome, option B mitochondria, option C हरित लवकों, ऑप्शन डी लाइसोसोम। तो क्वेश्चन नंबर 29 का राइट आंसर क्या होगा? Respiration takes place in mitochondria. Question number 29 का right answer option B mitochondria. Next question, question number 30, आपसे पूछा गया था कि a man can not see clearly beyond 10 metre, the disease he, he suffer from is. एक मनुष्य 10 मीटर से ज्यादा नहीं देख सकता, वह किस रोग से ग्रसित है? Option A cataract, option B far sight, option C hypermetropia, option D myopia. तो क्वेश्चन नंबर 30 का राइट आंसर होगा option D myopia. A man can not see clearly beyond 10 metre, the disease he suffer from is myopia. Next question, question number 31, to test the presence of the iodine solution is used. Iodine विलयन का प्रयोग किसकी उपस्थिति का पता लगाने के लिए होता है? Option A protein, option B वसा, option C starch, option D चीनी। तो क्वेश्चन नंबर 31 का राइट आंसर क्या होगा? आयोडीन विलयन का प्रयोग किसकी उपस्थिति का पता लगाने के लिए किया जाता है? कार्बोहाइड्रेट का पता लगाने के लिए किया जाता है। हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट दो प्रकार के होते हैं, एक होता है स्टार्च और एक होता है शुगर। लेकिन यहां जो क्वेश्चन आपसे क्वेश्चन नंबर 31 पूछा गया है, आयोडीन विलयन का प्रयोग किसकी उपस्थिति का पता लगाने के लिए होता है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो माना जाएगा वो माना जाएगा option C starch. Next question, question number 32, loss of water, loss of water from the human body is called. मानव शरीर में पानी की कमी को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए भाप, ऑप्शन बी ट्रांसपेरेशन, ऑप्शन सी निर्जलीकरण, ऑप्शन डी हाइड्रेशन। तो क्वेश्चन नंबर 32 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी निर्जलीकरण। ये जो ओरिजिनल पेपर सेट है ये इस प्रकार का होता है कि ये क्लियर नहीं दिख पाता है। तो loss of water from the human body is called dehydration, निर्जलीकरण। मानव शरीर में पानी की कमी को क्या कहा जाता है? निर्जलीकरण कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33 आपसे पूछा गया है कि which chemical is used to purity water, जल शुद्धिकरण के लिए कौन सा रसायन प्रयोग होता है? जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 33 का राइट आंसर क्या होगा? Option A carbon dioxide, option B nitrogen, option C oxygen, option D chlorine. तो क्वेश्चन नंबर 33 का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी क्लोरीन। जल शुद्धिकरण के लिए कौन सा रसायन प्रयोग किया जाता है? क्लोरीन का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34 आपसे पूछा गया था कि goldsmith mix a small quantity of copper to pure gold to make it. सोनार शुद्ध सोने को बनाने के लिए उसमें थोड़ी मात्रा में तांबा मिलाता है। आपसे क्वेश्चन ये पूछा गया है कि सोने के अंदर, शुद्ध सोने के अंदर सुनार है तांबा किस लिए मिलाता है? ऑप्शन ए सोने को कठोर बनाने के लिए, ऑप्शन बी आकर्षण बनाने के लिए, ऑप्शन सी कोमल बनाने के लिए, ऑप्शन डी लचीला बनाने के लिए। तो क्वेश्चन नंबर 34 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए हार्ड, कठोर। सुनार शुद्ध सोने को कठोर बनाने के लिए उसमें थोड़ी मात्रा में तांबा मिलाता है। Next question, question number 35, which metal is used in thermometer? Thermometer में कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए पारा, ऑप्शन बी चांदी, option C titanium, option D nickel. तो क्वेश्चन नंबर 35 का राइट आंसर क्या होगा? Which metal is used in thermometer? जल्दी से कमेंट कर दें, which metal is used in thermometer? Thermometer में कौन सा धातु का प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन नंबर 35 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए पारा। तो हमने 30 क्वेश्चन डिस्कशन किया, 30 क्वेश्चन डिस्कशन किए हैं जीके और साइंस की, सामान्य ज्ञान और सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन हमने डिस्कशन किए हैं। 30 क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं अभी के अभी कमेंट करके मुझे बता दें। और अब आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सूचना है। इंपॉर्टेंट सूचना यह है कि अगर आप भी आर्मी भर्ती की तैयारी करते हैं और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको आर्मी भर्ती की संपूर्ण तैयारी करवाई जाएगी। जी हां दोस्तों, संपूर्ण तैयारी मैथ, साइंस, जीके, रीजनिंग सभी की क्लासें लगने वाली हैं। अगर आप आर्मी भर्ती से संबंधित नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो seven three double zero one double three one double zero मेरे व्हाट्सएप नंबर है, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। अगर आप टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर सर्च करें Jagu Bhaiji defence academy, आपको वहां ग्रुप और चैनल मिल जाएगा, आप वहां जुड़ सकते हैं। तो आज की क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं, आपके सुझाव हमेशा आमंत्रित हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।